लखीमपूर काड में किसानों के साथ एक पत्तरकार हुए शहीद लखीमपूर में अंदादूंद बाग रही गाड़ियों ने केवल किसानों को नहीं कुछला बलकि एक पत्तरकार भी शहीद हुए हैं लखीमपूर गटना के दोरान निगासन के पत्तरकार रमन कशप के लापता होने की जानकारी मिली थी परन्तु उसी रात पत्तरकार का शव अस्पताल में मिला मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रमन कशप साधना न्यूस चैनल के पत्तरकार थे गटना सल के विज्वल ले रहे थे तबी तेज रफ्तार गाणी ने उन्हें टक कर मारी और वे सडक किनारे खाई में गिर गए और गंबीर गायल हो गए और बाद में अस्पताल में इलाज के दोरान उनकी मिर्त्यू हो गए रमन करशप की दो छोटी बच्चियां है एक तो दूद मुहीर गोधी में है स्थानिया पत्तरकार संग्ठनों में पत्तरकार रमन करशप की मौत को लेकर भारी अक्रोश है प्रेस जनलिस्ट ओफ इंडिया के वरिष्ट पदादिकारी दीरज गुपता वैशिशिर शुकला सहित सेंक्डों पत्तरकारों ने शोक जताते हुए सरकार से मुआवजा देने की अपील की साथ ही संग्ठन ने मरतक की पत्तनी को सरकारी नोकरी और 50 लाग के मुआवजे की मांग रखी और प्रिजनों ने की हत्या में शामिल लोगों पर कार्यवाही की मांग इस गतना को लेकर पत्तरकार संक्टनों ने इस मामले में देश भर के पत्तरकारों से अपील है कि रमेश कशप की पत्नी का सेयोग करें लखेंपूर से आर्पीडी न्यूस की खास रिपोर्ट